तो 5 पॉवर्फुल स्मार्फून अंदो 15,000 तो बैए अगर आपका वजिट पचा सभाविन आप पचा सभार के बजिट में आप एक पवाव्फुल स्मार्फून लेना जाती हो तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए वीडियो को बूरा देखना, इसके पड़े मत करना start करते वीडियो किन वीडियो स्ताट करने से पहले यार मेरा इंट्रो तो अब ना मैं रभीर ना में यापशन आपको बहुत-ईभाइन आजनला थी आउन भावक्षार कॉंछ और सबस्क्राब वीडियों को करो लाइक इन यह है कि इसका display होगा, इसका प्रोसासर होगा, इसका camera हो गया वह बहुत अगला मिल जाता, उसके साथ साथ इसका design भी बहुत ज़्यादा सही है, okay? मैं ज़्यादा video लंबी नहीं करूँगा, मैं deeply बता सकता हूँ, लेकिन मैं आपको deeply नहीं बताना जाता हूँ, विकाज मेरी वीडियो का जो लेंग था ना वो जादा बड़ा हो जाता ना तो उसका कोई फैदा निया भी बात करते हैं इसके में स्पेसिफिकेशन की तो यह डिस्पली की बात याँ सेंटी एट इचे फुल हैशडी फ्लस दिस्पली मिल जाती है जो की वन्ट्वट रिफ्रेस्ट् के साथ आती है कि फ्लिवड डिस्पले है 10!!! refresh rate सच में matter करता उसके साथ आपको fluid display देखने को मिल जाना तो अगर आप outdoor use करोगे ना तो आपको experience बहुत सही होने बाला है processor की बात करूँ आपको snapdragon 865 मिल जाता है जो कि 7 nanometer technology के साथ बेस जगर आपने high ग्राफिक पर गेमिंग करने ना तो भी आप नॉबली इसली कर सोगोगे आज storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते है प्लस 120GB storage बैंटरी की बात करूँ आपको 4510ms की बैंटरी मिल जाते है बात करूँ आपको कॉर्ड कामरा मिल जाता है जिस पर फूरके वीड रिकारिक कर सकते हो 48MP प्लस 8MP प्लस 48MP प्लस 5MP सेल्फी की बात करूँ आपको 16MP सेल्फी मिल जाते है प्राइस की बात को पचास हजार के बज़रे में वान प्लस 8MP प्रो देखने को मिल जाता है तो यार में स्पेसिफिकेशन में आपको वान प्लस प्रो की बता दिया अगर आपने इस स्मार्टफून की और जाना आप जा सकते हो ठीक है अगर आपने इस की और नहीं जाना जो मैं आगे फोन बताऊंगो न वो इससे भी पू अगरा गेमिंग स्मार्टफून लेना जाते हो तो आप जा सकते हो असूस रॉग फून 3 के और ये 5G स्मार्टफून उसके बाद आपको तगरा पर सासर मिल जाता है शिक्स ताउजंड अमेज की बैंटरी मिल जाते है प्लस इसका डिस्प्ले भी बहुत अगरा आपको 144 र आने वाला प्लस आपको डूल टाइप सी वगारा देखने को मिल जाती है इसके और भी स्पेसिफिकेशन आते हैं आप डीपली चागूड करना जातों मैंने इसका भी लिंक दिया हुआ है एक पर आप चागूड करने ना अगर आपको गेमिंग स्मार्ट हो चाहिए एंड अगर आपका पचास हजार है अभी बात करते हैं इसके में स्पेसिफिकेशन की तो यह डिस्प्ले की बातों को सिक्स पंट फिफ्टी नान इच फुलस्टी प्लस दिस्प्ले मिल जाते है जो की वान फॉटी फो रिफ्रेश्ट के साथ आते है जो की एमोलेड एक्टी या क्यम्हाइब कैमेरे की बात करों को श्कुल फो मेल जाता है शीप्ोम फॉसट फोली के वीरियोड और को चुछ नहीं मिल आपको फुस्टे की बात करों के शो सलेओर नहीं मिलता और फीच्र पी बात करूं आपको डौल यूस्वी पो आता है cooling system मिल जाता है एर ट्रिगर देखने को मिल जाते हैं अभी प्राइस की बात करो इसका प्राइस ना आपको 45 आउंचे लेके 50,000 के बजड़े में असूस रॉग फून 3 देखने को मिल जाता है तो भाई में स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया असूस रॉग फून 3 की अगर आपने स्मार्टफोन के और जाना आप इस स्मार्टफोन के और भी जा सकते हैं अब या आगे बात करते हैं नंबर थ्री की बात करो नंबर थ्री पर यार मैंने रखा आईफून 11 को तो यार जो हना 50,000 के बजड़े में वीड़ देखने को मिलेगा वो 64 GB लगती है न तो आप इस स्मार्टफोन के और मत जाना लेकिन अगर आपका काम चल जाएका 64 के साथ तो आप इसके और जा सकते हो आपको ए थर्डी बावनिक चिपसेट देखने को मिल जाता है जो की बहुत तगड़ा है उसके बाद कैमरा तो सभी को पता या फूर के में श चागड़ या था वैसे तो सभी ने चागड़ गिया यह पता ही होगा सभी को लेकिन अगर आपने अभी तक नहीं चागड़ जाता आइफून 11 को तो आप एक बाद चागड़ कर लेना अभी बात करते है इसके में स्पैसिफिकेशन की तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.1 इस लिकूर रिटीन डिस्प्ले मिल जाते है प्रसाइसर की बातों को एक चिपसेट देखने को मिल जाता है इस तो इसकी बात करों आपको 4GB RAM में जाते है प्लस 64GB बैंटरी की बातों को 310 प्लस वालेस चारजिंग स्पोर्ट करता है कैमरे की बात करों आपको डूल केमरा म पचली में ऐफोन 11 देखनी को मिल जाएगा तो यहार में स्पेसिटिकेशन में आपको आइफोन 11 के बी बता दी है अगर आपनी आपने स्मार्ट फून क्या हो जाना आप चाह सकते हूं आगे बात करते हैं निमबर लुक्त की बात कर यहां निमबर टूल की बात करने से पह बहुत अग्री होती है iPhone हो गया जा Samsung हो गया और कि आपको प्राविसी सिस्थम तगड़ा देखने को मिल जाती है अगर आप Samsung का फोन 15000 से अप पर ले ले लेती हो ना तो आपके लिए बैस दिल हो सकते है दिस्प्ले को आपको 15000 के बजल में भी बहुत तगड़ी मिल जाती है यह तो आई आपको 45 ताउन से लेके 50,000 के बजर में दोनों मिल जाएंगे तो भई जिसकी और भी आपने जाना है आप जा सकते हो इसकी खासेट की बात करूँ खासेट इसका प्रसाइसर मिल जाता है दिस्प्ले मिल जाता है डिजाइन एड कलर उसके बाद आपको कैमरा इसका जो है वह बहुत अगरा मिल जाता है इसको मैंने नुबर वान नुबर टू पर रखा विकर्ज आपको 8K वीडियो आप्शन मिल जाता है अगर आपको कैमरे के रिलेटिड ऋपोन चाहिए अगर आपने नौन चानिस्माटफोन के और नहीं जाना चाहते ही जाना जाता है आप्टके लिए डील को सकता है Samson Lexi S20 प्लस या Samson Lexi S20 अविदोनों वे से जो भी लेना चाहते है अपके में बात करते हैं की में स्पेसिफिकीशन की तो Samsung Galaxy S20 FE की में स्पेसिफिकीशन की बात करूँ पहले डिस्प्ले की बात हैं को 6.5 फुल हच्टी प्लस दिस्प्ले मिल जाती जो की सुपर एमलेड डिस्प्ले जो की 120 रिफ्रेक्शेट की साथ आती है प्रसाइसर की बात करूँ आपको स्नैप्डाकन 860 फार मिल जाता है स्टोरिज की बात को 8GB RAM मिल जाते है प्लस 120 बात करूँ आपको 4500 डामेज की बैंटरी मिल जाते है 1.25 बात क्या मिल जाता है चांस्उड कारा मेल मेगा साथी जसके वहाई आप 8K वीडिया करकती है सचमें इसका प्लस पैप दूइब मेशाब आ जाता है संप्संग लाक्सी 220 फीकिए मैंमें मैं आप आप करते हूं Samsung Galaxy S20 Plus की तो डिस्प्ले की बात करूँ आपको 6.7 इंच डानमेक अमलेट डिस्प्ले मिल जाते है पुरसासा की बातों को Xnox 990 मिल जाता जो कि 7 अनिमेटर टेकनोलोजी के साथ बेज़दा बहुत अगडा स्टोरिज की बात करूँ आपको 8Gb RAM एप्लमेट 2480 मिल जाते है केमरे की बात करूँ आपको काउर्ड कामरा मिल जागा 64 मेंश्ड प्लस 12 मेंश्डay प्लस 12 मेंश्ड फ्लस दू 1 मेंश्ड बात करूँ आपको 48000 के बच्रे में मिल जागा बड़ अभी Samsung का नया फून लाँच हो गया इन दोनों का प्र price में मिल जाएंगे इतनी price range में आपको इतना तगड़ा फून मिल जाना जो की बहुत ज़्यादा सही है सो that's why इनको मैंने number one पर रखा यार so यार में strategic के में आपको दोनों ही smart phones के बता दिये दोनों smart phones आपको पूरे loaded मिल जाते हैं अभी आप पर हैं अगर आपने Samsung Galaxy S20 Plus की हो जाना है आप जा सकते हैं अगर आपने Samsung Galaxy S20 FE की हो जाना है आप जा सकते हैं Plus मैं आपको कहना जाता हूँ भी अगर मेरा बजट भी 50,000 होता न तो भी मैं भी Samsung की फूंस की और ही जाता है बिकाज मुझे स्टोरेज अच्छा मिल जाता है पुरसासर तगड़ा मिल जाता है डिस्पेच ही मिल जाता है प्लस भाई मेरा में टॉपिक जो है न मतलब मेरी में चीज जो है वो है कैमरा मुझे 8K में शूट मिल जाएगा एंड फ्रेंट कैमरे में मुझे 4K option देखने को मिल जाता है Samsung के दोनों फूंस में जो की मेरे लिए खास ही आता है अगर आपको भी मतलब कैमरे के कॉर्णि स्मार्टफोन चाहिए न आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है लेकिन अगर आपको पावफुल स्मार्टफोन अगर आपनी गीमिंग करने है अगर आपको 64GB स्टोरेज से फरक नहीं पड़ता आप आइफोन 11 के और भी जा सकते हो उसका भी कैमरा पर साहसा डिस्प्ले बहुत अगड़ा देखने को मल जाता है तो यार जितने भी मैंने आपको स्मार्टफोन बताए न वो सभी लोड़ अभी यारे मेरी वीडियो यहीं पर हो जाते है खतम अग्र आपको मेरी वीडियो के लिया वीडियो को लायक करते है और अगला ब HUोच को दोस्तों कीरते हैं लेक नहा करता है नत्या है तो धैंक यू